बिहार के लिए झारखंड के रास्ते बंगाल के कोलकाता रेलवे स्टेशन से एक नई ट्रेन का संचालन को रेलवे ने किया है चालू। और इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे इस ट्रेन के डिटेल्स के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट। उससे पहले हमारे इस चैनल को नहीं किए हैं सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल भारतीय रेलवे की तरफ से train number zero three one eight five के साथ एक नई ट्रेन बंगाल के कोलकाता रेलवे स्टेशन से शुरू की जा चुकी है। यह ट्रेन कोलकाता रेलवे स्टेशन से ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर मध्यरात्रि रवाना होगी, जो कि यह ट्रेन बर्धमान रेलवे स्टेशन के रास्ते दुर्गापुर होते हुए आसनसोल पहुंचेगी। यह ट्रेन कोलकाता रेलवे स्टेशन से जयनगर के लिए चलाई जाएगी, जो कि बिहार और झारखंड के रास्ते चलेगी। बिहार के यह ट्रेन कई रेलवे स्टेशन पर रुकेगी, जिसमें कि किऊल, बरौनी, समस्तीपुर और दरभंगा रेलवे स्टेशन पर इस ट्रेन का स्टॉपेज दिया गया है। इसके अलावा यह ट्रेन झारखंड के मधुपुर, जसीडीह, झाझा में भी इसका स्टॉपेज रहेगा। यह ट्रेन इसके अतिरिक्त बर्धमान, दुर्गापुर और आसनसोल के साथ साथ चितरंजन होकर चलेगी और इन सभी रेलवे स्टेशनों पर इस ट्रेन का स्टॉपेज दिया गया है। यह ट्रेन कोलकाता रेलवे स्टेशन से खुलने के बाद दूसरे दिन दो बजकर पंद्रह मिनट पर दोपहर में यह ट्रेन जयनगर पहुंचेगी। 612 किलोमीटर का सफ़र तय करके इस ट्रेन का संचालन रेलवे ने चालू किया है। दोनों ही दिशाओं में इस ट्रेन का रेलवे ने संचालन शुरू कर चुका है और इस ट्रेन का संचालन 16 कोच के सुविधा के साथ शुरू किया गया है, जिसमें कि कुल मिलाकर पाँच जनरल कोच के साथ साथ एसी के चार कोच सहित चेयर कार के अलावे एसी सेकंड टायर एसी का भी सुविधा दिया गया है। कुल मिलाकर इस ट्रेन में 16 कोच लगे रहेंगे, जो कि एक बड़ी अपडेट है। और ट्रेन के टाइम टेबल हमने आपको बता दिया इस वीडियो में ही पहले ही। इसके अलावे आने वाले नई ट्रेनों के लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं।